हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? काफ़ी दिनों से आपके सामने नहीं आया, लेकिन बैक एंड में बहुत ज़्यादा काम आप सबके लिए किया है और अभी रिसेंट आप सबने तहलका मचा दिया वो के ई वी एस का जो हमने नोट्स आप सबके लिए शेयर किया, तो उसके अंदर तो आप सबके रिस्पॉन्स ने वाकई में तहलका मचा दिया और उसके ऊपर जो रिव्यूज़ आए हैं रियली वो हार्ट टचिंग है। Thank you all. यही सारी चीज़ें मोटिवेशन देती हैं कि कैसे हमको और आगे मजबूती से काम करना है। डिमांड बहुत ज़्यादा थी कि सर सीडीपी के भी नोट्स बन जाए तो वो बहुत बढ़िया होंगे, क्योंकि अब लास्ट टाइम प्रिपेयर करने के लिए और याद रखने के लिए बहुत सारी चीज़ें चाहिए, तो कैसे चलेगा काम। तो हम भी काफ़ी मेहनत से इसके ऊपर लगे हुए थे और ऑब्लिगेशन भी था केवीएस को लेकर के मैक्सिमम हम लोगों को इस बार इनपुट अपना देना ही देना है। So yes, we are here with CDP for KVS. Kendriya Vidyalaya के लिए अब आपको सीडीपी के लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो एवरीथिंग, कुछ करने की जरूरत नहीं का मतलब ये नहीं कि कुछ करना नहीं है, कुछ करने का मतलब आपका लिखा पढ़ी का काम अब जीरो हो गया है। आपके लिए पूरा काम मैंने कर दिया है और सब कुछ everything whatever it is required for your KVS CDP particular part, चाहे वो पीआरटी हो, चाहे वो टीजीटी हो, चाहे वो पीजीटी हो, चाहे प्रिंसिपल हो, कोई भी हो, हर एक व्यक्ति के लिए सारी चीज़ें उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपके लिए अब अवेलेबल है। और ये सबसे लेटेस्ट है क्योंकि आज ही ये कंप्लीट हुआ है, पूरी टीम लगी हुई थी पिछले एक डेढ़ हफ्ते से और अब जाकर के कंप्लीट हुआ है, क्योंकि इसके अंदर हमने सारे लेटेस्ट कंटेंट डाले। उसके बाद अभी जो एलडीसी का एग्ज़ाम हुआ है जिसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चंस आए हैं, वो सारे क्वेश्चंस भी हमने इसके अंदर इंटीग्रेट कर दिए। तो इससे बढ़िया प्रैक्टिस का ओवरव्यू और आपको कहीं से नहीं मिलेगा। कहीं पर भी कितने भी नोट्स आपने कहीं से कुछ भी ले रखा हो, this is going to be the one of the important part of your book library this time. ठीक है, आपके पास ये चीज़ होनी ही होनी चाहिए। आइए मैं आपको इसका व्यू दिखा देता हूँ। फर्स्ट लुक, बहुत मेहनत करी है इसमें, क्या क्या चीज़ें इंक्लूड है देख लो। आपका जो सीडीपी में ये सारे यूनिट्स कवर हैं, under understanding the learner, teaching learning, conducive, creating conducive learning environment, school organisation perspective in education. उसके बाद जो यूनिट वाइज एलडीसी के एग्जाम क्वेश्चंस थे वो इंक्लूड किए हैं। उसके बाद मिक्स्ड क्वेश्चंस जो हम मॉक टेस्ट में लेते हैं वो सारी चीज़ें हमने इंक्लूड करी है। और ये जो आपका डॉक्यूमेंट है, यानी कि ये जो आपके नोट्स हैं, ये कम्प्लीटली बाइलिंगुअल है, इंग्लिश और हिंदी। यानी कि ये एक बहुत बड़ी टेंशन थी, काफ़ी समय सब लोग कंफ्यूज रहते, तो ट्रांसलेशन को भी देखने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। For that also we we have try to reach the perfection. तो चलिए फर्स्ट लुक देखते हैं। ये सब आपकी वजह से ही हो पाया है। तो यहाँ से हम शुरू करेंगे एंड ये आपका इंडेक्स है, ये पूरा इंडेक्स है। पेज नंबर थ्री से ये पेज नंबर वन है, पेज नंबर थ्री से ये स्टार्ट है।
इसके बाद ये सारा सिलेबस यहाँ से कंप्लीटेड है। उसके बाद एंड में यहाँ पर आपके यूनिट वाइज क्वेश्चंस हैं और मिक्स्ड क्वेश्चन है पेज नंबर 110 और 136। टोटल ये जो डॉक्यूमेंट है पूरा 147 पेजेस का है, लेकिन जिसमें आपका 110, 110 है यहाँ पे, लगभग 110 पन्ने का आपका मेन कंटेंट है, उसके बाद बाकी सारे क्वेश्चंस हैं। तो उसका मतलब ये है 110 में जब आपको मैं आगे इसको दिखाऊंगा तो यहाँ से पहला पेज स्टार्ट होता है, यहीं पर हिंदी होगी, यहीं पर इंग्लिश होगा, तो दोनों चीज़ें इंटीग्रेटेड है। 110 पेज का मतलब है कि लगभग 55 पेजेस, आधा आधा है, तो 55 पेजेस ही आपको पढ़ने हैं और इस पेज को आप अच्छे से याद कर लेना, आपका का, आपका एग्जाम में काम हो जाएगा। ये यहाँ से फर्स्ट लुक है, हमने प्रिंट निकाल के भी देख लिया है कि किस तरीके से ये चलेगा। आप सबकी रिक्वेस्ट ये भी रहती है कि सर डॉक्यूमेंट का अगर प्रिंट निकाल लें तो पढ़ने में आसान रहेगा, तो ये हमने प्रिंट फ्रेंडली बनाया है। आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं और प्रिंट करके अच्छे से पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये शुरू होता है, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश आपकी चलेगी पूरी, सारे यूनिट्स हैं, सारी चीज़ें इसके अंदर कवर्ड है। नीचे लेके आता हूँ, जैसे यहाँ पर ये आ गया, आ, ये मेंटल हेल्थ वाला है, ये स्पेशल एजुकेशन वाला है। उसके बाद एनईपी वगैरह जो है उसको भी बहुत ही इंपॉर्टेंटली हमने इसके अंदर कवर किया है। आरटी एक्ट भी बहुत अच्छे से हमने इसके अंदर कवर किया है। थोड़ा आगे चलते हैं, जैसे टीचर वेलबींग आ गया, सारा जो एग्जैक्टली आपका सिलेबस है टॉपिक वाइज सारी चीज़ें, काउंसलिंग वाला टॉपिक आ गया, यहाँ से आ गया ये स्कूल ऑर्गेनाइजेशन, फिर आ जाएगा यहाँ पर आ, ये तो क्वेश्चंस आ गए, ये आ गया एफएलएन, ये आपका एनसीएफ आ गया, एनसीएफ यहाँ से स्टार्ट हुआ है। ये सारा हिस्टोरिकल है कि पहले क्या क्या चीज़ें थी, ये ये इंट्रोडक्शन पार्ट है। जो जो आपकी रिक्वायरमेंट है, यानी कि जितनी भी एक्सपर्टीज़ अब तक जो सारा पूरा कोर्स अभी तक हमने जो कंप्लीट किया है, उसे जो भी हमारी लर्निंग्स थी उन सबको यहाँ पर मैंने समेट दिया है, और जो भी एलडीसी के अंदर जो एग्ज़ाम आया उसको भी ध्यान में रख करके मैंने सारी बातें आपको बता दी हैं। अब ये देख लो, ये आरटीई से स्टार्ट करते हैं, ये रहा आरटीई एक्ट है, तो आरटीई एक्ट में सारे चैप्टर्स दे दिए हैं क्योंकि चैप्टर के भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। फिर उसके बाद हर एक चैप्टर के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी मैंने आपको बता दी हैं। अब ये भी बताऊंगा कि आपको मिलेगा कैसे और कैसे आप इसको अपने डिक्शनरी का हिस्सा बना सकते हैं। यहाँ पे सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, ये सारे किस किस चैप्टर के हैं। फिर उसके बाद एनईपी भी आ जाएगा आपका, ये देखिए नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आ गया, किस तरीके सारी चीज़ें चलनी हैं, ये एनसीएफएससी क्या है, सब कुछ, परख क्या होता है, सबके फुल फॉर्म के साथ बिल्कुल पॉइंट वाइज आपका बनाया है। तो यहाँ पर किसी भी तरीके से कुछ छूटने वाला नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पर हम आ जाएंगे तो ये आपके टॉपिक वाइज क्वेश्चन है, यानी कि हर एक यूनिट के अंदर, जैसे ये है क्रिएटिंग कंड्यूसिव लर्निंग इन्वायरमेंट, तो इस टॉपिक के यहाँ पर क्वेश्चंस हैं आपके पास, और ये क्वेश्चन लिमिटेड डिपार्टमेंटल एग्जाम में जो आए थे वो टोटल हमने यहाँ पर आपके लिए लगा दिए हैं। फिर उसके बाद है ये आपके मिक्स्ड क्वेश्चंस हैं जहाँ पे इसको देख करके आप अपना अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो एक एक तरीके से आप ये समझिए कि आखिरी के टाइम में जो हमारे पास नोट्स होते हैं ना, इसको कैप्सूल कहते हैं या फिर लास्ट टाइम नोट्स जिसको कहते हैं, फाइनल प्रिपरेशन वाला जो नोट्स कहते हैं, ये वही चीज़ है आपके लिए। और आखिरी टाइम में आपको ये रट करके जाना है। रट के जाने का मतलब ये है, इसमें लिखी हुई हर एक बात आपको याद हो जानी चाहिए। पचपन पेज तो याद हो सकते हैं, ये क्रूशियल टाइम है, बहुत सारा कंटेंट है, तो कैसे प्रिपेयर करें, तो ये अब आपके लिए एक बढ़िया काम करेगी। अब हम बात करते हैं आपको मिलेगी कैसे। ठीक है, तो सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी, कोई प्रॉब्लम है नहीं। होगा कैसे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, आ, उसमें लिखा आएगा कि click here to get this PDF या फिर click here to purchase this PDF या परचेज दिस बुक। तो जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से आपका एक पेज खुलेगा। ठीक है, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ ये लिंक को। इस तरीके से आपका पेज शेयर होगा। ईवीएस में मैंने आपको बताया था। इसकी जो प्राइस हमने रखी है वो वन हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ रखी है और पूरे का पूरा सारा चीज़ हमने यहाँ पर इसके अंदर कवर किया है। काफ़ी सारी मेहनत है और पूरी टीम बिल्ड जितना भी हमारा कॉस्ट इस पे लगा है वो सारी चीज़ों को करके हमने मिनिमाइज़ करके ये आपके लिए अवेलेबल करवा दिया है। यहाँ पर आप बाय नाउ पे क्लिक करेंगे, बाय नाउ एक ही खरीदेंगे आप, एक करके बाय नाउ पे क्लिक कीजिए, अपना नाम भरिए, अपना लास्ट नेम भरिए, ईमेल आईडी भरिए। ये एक बार अच्छे से चेक कर लेना कि यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी एकदम सही होनी चाहिए, क्योंकि आपका जो डाउनलोड का लिंक आएगा वो आपकी ईमेल आईडी पर आएगा। अगर आपकी ईमेल आईडी गलत हो गई तो फिर कुछ नहीं हो सकता, और ऐसे में इस समय इस क्रूशियल टाइम पे हर एक को कांटेक्ट करना भी काफ़ी मुश्किल हो जाता है। सो मेक श्योर कि आप यहाँ पर एकदम सही ईमेल आईडी भरिए। सभी सही ईमेल आईडी भरने के बाद रिव्यू कीजिए और पे कीजिए। जैसे ही आप पे कर देंगे तो आपके ईमेल पर इस तरीके से एक ईमेल आएगा। ये रहा, सबसे पहले आएगा you have paid for KVS, यानी कि इस तरीके से एक मेल आएगा जहां पर आपके पास आपका इनवॉइस आ जाएगा, और एक ईमेल आएगी आपके पास ऑर्डर प्लेस्ड। तो ऑर्डर प्लेस्ड वाली ईमेल पे आपको क्लिक करना है। इस पर जब आप ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपके पास ऐसे बुक का सब कुछ आ जाएगा और यहाँ पर डाउनलोड करने का ऑप्शन दिखेगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो डॉक्यूमेंट है वो देखिए ऐसे डाउनलोड होने लग जाएगा। 48.3 MB का की ये फाइल है, तो थोड़ी बड़ी फाइल है, इंतजार कीजिएगा। जब वो चीज़ आपकी डाउनलोड हो जाएगी, जैसे ये डाउनलोड हो गई, तो डाउनलोड करने के बाद मैं इस पर क्लिक करूंगा एंड दिस इज इट. आप इसको पढ़िए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। ये आप यहाँ से डाउनलोड कर लो, कैसे जो करना है करो, और अगर प्रिंट निकालना है तो प्रिंट भी निकाल सकते हो, प्रिंट निकाल के पढ़ो। हर तरीके से चीज़ें आपके लिए अवेलेबल कर दी है। अब पढ़ो, आगे बढ़ो और पास हो जाओ।
ठीक है। पूरी कोशिश करिए कि आपको पूरा ओरिजिनल और बढ़िया कंटेंट आपको मिल जाए, ताकि इधर उधर आपको चक्कर ना काटने पड़े, क्योंकि एग्जाम को आपने देख ही लिया है, एग्जाम की जो ज़रूरत है उसके हिसाब से ये कंटेंट पूरा बेस्ड है, तो अच्छे से आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं और इसको अपनी पढ़ाई का एक हिस्सा बना सकते हैं। लास्ट टाइम नोट्स के अंदर, लास्ट टाइम रनवे में ये आपकी काफ़ी मदद करेगा। Now it's up to your all decisions. Video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर क्लिक कीजिए। 149 का ये डॉक्यूमेंट है, तो make it make it yours and share this video, like this video. See you in next one and thank you all, क्योंकि आप सभी के मोटिवेशन की वजह से ही ये सारी चीज़ें हो पाई है। आगे हम रिवीजन के अब हमारे बैचेस चलेंगे। So that's all for today. अगर आपने फुल कोर्स अभी तक नहीं लिया है तो उसकी भी लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे जाकर के आप फुल कोर्स लीजिए, वहाँ का रिवीजन बैच भी आपकी काफ़ी हेल्प करेगा। तो that's all for today, see you next one, get this e book, bye bye.